26 March 2021 के Current अफेयर डिस्कस करेंगे हम इस क्लास में। उसके बाद हम क्वेश्चन करेंगे जो कुछ Current अफेयर और स्टैटिक पोर्शन पे बेस्ड होंगे। स्टार्ट करते हैं अपना डिस्कशन। फर्स्ट टॉपिक है e-Tendering Portal-PRANIT. ये एक पोर्टल बनाया अभी टेंडरिंग के लिए परिणित नाम का, तो ये क्या है इसके बारे में पूरी डिटेल से स्टडी करेंगे। INS Vajra commission to Indian Coast Guard, ये INS Vajra क्या है इसके बारे में डिटेल से स्टडी करेंगे। अभी रिसेंटली न्यूज़ में है, इसे स्टार्ट किया गया है। RTGS facility ये रिसेंटली न्यूज़ में है, क्यों है ये देखेंगे और क्या है इसके बारे में पहले भी हम डिस्कस कर चुके हैं अपने Current अफेयर की क्लास में, तो फिर न्यूज़ में है ये देखेंगे इसके बारे में डिटेल से। ये prelims के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस तरह के क्वेश्चन जैसे NPCI के बारे में दो बार UPSC क्वेश्चन पूछ चुका है प्रीलिम में NPCI, तो इसके बारे में भी पूछ सकता है क्योंकि ये भी पेमेंट फैसिलिटी है, मतलब जो आप डिजिटल पेमेंट करते हो उसके लिए एक मेथड है, मीडियम है। नेक्स्ट है Anti-Corruption Strategies, ये क्या है अभी न्यूज़ में क्यों है। National Commission for Allied and Health Care Professionals Bill 2021, ये बिल अभी न्यूज़ में है, ये बिल अभी प्रेजेंट किया गया है, तो इसके बारे में डिटेल से पढ़ेंगे। फर्स्ट टॉपिक है e-Tendering Portal-PRANIT. पोर्टल का मतलब है जी एक वेबसाइट बनाई है, जैसे आपकी गूगल साइट है, ऐसी साइट है कोई जिसका नाम है प्रणीत। इस पोर्टल पे क्या है, टेंडरिंग के लिए बनाया गया है, ये टेंडर जैसे देते हैं ना उसके लिए बनाया गया है। ये किसने बनाया जी? ये पावर ग्रिड ने। पावर ग्रिड है, Power Grid Corporation of India Limited. ये एक सेंट्रल PSU है, सेंट्रल गवर्नमेंट की पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग ऐसी, मतलब एक कंपनी है, गवर्नमेंट कंपनी, सरकारी कंपनी जो मिनिस्ट्री ऑफ पावर के अंदर काम करती है। इसने एस्टेब्लिश किया है, स्थापना की है e-Tendering Portal-PRANIT की। ये क्या काम करेगा? It will lead to less paperless, मतलब पेपर वर्क, जो पेपर वर्क होता है जी उसको वो कम होगा इससे, और ईज ऑफ ऑपरेशन में बढ़ावा मिलेगा। Making the tendering process more transparent, जो टेंडर देते हैं ना अभी, टेंडर का जैसे जी पावर के लिए टेंडर देना, जैसे पोल वगैरह जो खंबे गाड़ते हैं ना बिजली के लिए, तारे वगैरह खींचते हैं ताकि जगह जगह पे बिजली पहुंचे, इलेक्ट्रिसिटी पहुंचे, तो ये जितना भी टेंडरिंग होगा ये अब ऑनलाइन हो सकेगा और इस पोर्टल पे सारी जानकारी मिल सकेगी। इससे जो टेंडरिंग का प्रोसेस है सारा ट्रांसपेरेंट होगा जी, पारदर्शिता यानी कि करप्शन कम होगा, देख सकेंगे कि कौन सा पोर्टल किसके पास है और वो कितने दिन लग रहे हैं, सारी जानकारी मिलेगी जी इस पर। इसे सर्टिफाई किसने किया है? Ministry of Electronic and Information Technology के अंडर एक डायरेक्टोरेट है जिसका नाम है Standardisation Testing and Quality Certification Directorate, इसने इसे सर्टिफाइड किया है। तो पावर ग्रिड क्या है, इंडिया में केवल ओनली ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जो क्या करेगी, to have an e procurement solution on SAP supplier relationship management. ये सैप सप्लायर रिलेशनशिप मैनेजमेंट के जरिए ई प्रोक्योरमेंट करेगी। तो केवल पावर ग्रिड अभी इंडिया में ऐसी पहली फर्स्ट संस्था बन गई है, ऑर्गेनाइजेशन बन गई है जो कंप्लाई करती है with all applicable requirements relating to security and transparency as stipulated by STQC। मतलब जो ये STQC है जी, जिसके बारे में हमने पढ़ा था, ये मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन और टेक्नोलॉजी के अंडर आता है ये directorate standardisation testing and quality certification. इसने क्या जी, इसके कुछ रूल्स वगैरह हैं, जैसे सिक्योरिटी के लिए, सुरक्षा के लिए और ट्रांसपेरेंसी, पारदर्शिता है कि करप्शन कम हो, अगर मान लो कोई ट्रेंडिंग वगैरह हो तो इनके जो रूल्स वगैरह हैं, जो रिक्वायरमेंट है सिक्योरिटी के लिए, ट्रांसपेरेंसी के लिए, उस रूल्स को वगैरह को कंप्लाई करेगी, मतलब मानेंगी, उसके हिसाब से चलेगी पावर ग्रिड। तो यही था इसके बारे में। बस आपको ये पोर्टल याद रखना कि परिणित पोर्टल किससे है। तो बस एक लाइन में बोलूँ तो ये e-Tendering Portal है जी, जो पावर सिस्टम में जैसे जो ट्रेंडिंग वगैरह होती है पावर ग्रिड ऑपरेशन में, ईज ऑफ ऑपरेशन होता है जो, वो उसे ट्रेंडिंग करने के लिए यूज होगा ऑनलाइन सिस्टम। चलते हैं नेक्स्ट पे जी। नेक्स्ट है INS Vajra commission to Indian Coast Guard. जो INS Vajra क्या है जी, ये शिप है जी, दिखाई दे रहा है जो आपको, ये शिप दिखाई दे रहा है ना, ये जहाज है, पानी का जहाज। Indian naval system full form होती है INS की। ये अभी कमीशन किया गया, कमीशन का मतलब है जी स्टार्ट, बिगनिंग की गई है इसकी। कहाँ पे? Indian Coast Guard. Indian Coast Guard आप जानते हो ना, हमारी एक तरह से मिलिट्री है जी, मिलिट्री, पैरामिलिट्री फोर्स कह सकते हो आप। तो ये जैसे इंडियन नेवी होती है ना, इंडियन नेवी क्या करती है, जैसे ये जी इंडिया का कोस्टल एरिया है, ये कोस्टल एरिया है इंडिया का, तो यहाँ पे तो इंडियन कोस्ट गार्ड क्या है, यहाँ पे सर्वेलेंस करती है, निगरानी करती है, देखभाल करती है कि कोई इन्फिल्ट्रेशन तो ना हो, कोई घुसपैठ तो ना घुस जाए हमारी कंट्री में। और इसके बाद जो नेवी है, ये जो ओशियन है हमारी कंट्री के पास, टेरिटोरियल एरियाज में नेवी सर्वेलेंस करती रहती है, निगरानी करती रहती है। तो ये इंडियन कोस्ट गार्ड में अभी कमीशन किया है INS Vajra. इसकी थोड़ी डिटेल देखते हैं। INS Vajra ये इंडियन कोस्ट गार्ड में किया गया, किसने कमीशन किया है? By the chief of defence staff. Chief of defence staff general Bipin Rawat ने इसे कमीशन किया। कहाँ पे? चेन्नई में, कट्टूपल्ली जगह पे इसे कमीशन किया जी, चेन्नई में। अब ये कट्टूपल्ली जो जगह है ना, ये भी मैच the following में पूछा जा सकता है, आपको पता होगा अगर आपने UPSC prelims के पेपर देखे होंगे लास्ट ईयर के, तो ये मैच the following में प्लेसेस वगैरह पूछ लेते हैं, एक से दो क्वेश्चन आते हैं ऐसे। तो जो प्लेस वगैरह कुछ भी न्यूज़ में रहे हों, सिटी कुछ भी, तो उन्हें पूछता है। तो ये कट्टूपल्ली भी याद रखना कहाँ पे है। INS Vajra है जो इस जो ऐसे जो बनाए जा रहे हैं शिप वगैरह, उन ये 7 शिप कंस्टिट्यूट करने हैं अभी, मतलब कंस्ट्रक्शन करे जा रहे हैं। उनमें से 6th number का शिप है जो ऑफशोर पेट्रोल वेसल है। ऑफशोर पेट्रोल वेसल का मतलब है जी, ऑफशोर का मतलब है क्योंकि ये क्या करेगा, जो अपनी कोस्ट लाइन है इससे दूर ओशियंस में निगरानी करेगा, सर्वेलेंस करेगा। ये पेट्रोल का मतलब होता है गश्त करना, जैसे पुलिस रात को गश्त पे जाती है ना, निगरानी करती रहती है, देखती रहती है, ऐसे ही क्या है ये भी पेट्रोलिंग करेगा, पेट्रोलिंग करेगा। तो वेसल मतलब शिप ये जी, तो ऑफशोर पेट्रोल वेसल है ये। किसने कंस्ट्रक्ट किया जी, किसने बनाया इसे? इसे एक कंपनी है जी ये लार्सन एंड टर्बो लिमिटेड, इसने बनाया है कट्टूपल्ली में। इसकी लंबाई होगी 98 मीटर्स का शिप होगा जी ये, और नेविगेशन का सिस्टम इसमें फिट होगा। दूसरा कम्युनिकेशन इक्विपमेंट होंगे, मशीनरी होंगी, सेंसर्स वगैरह लगे होंगे इस शिप में। दूसरा नेविगेशन का मतलब है जी जैसे जीपीएस वगैरह लगा होगा इसमें। ये डिजाइन किया गया किस लिए, ताकि ये वन ट्विन इंजन हेलीकॉप्टर और 4 हाई स्पीड की बोट को ले जा सकता है, कैरी कर सकता है ये, मतलब इस पे रख के लेकर जा सकता है शिप पे। 4 नाव और एक हेलीकॉप्टर जो ट्विन इंजन होगा जिसमें 2 इंजन लगे होंगे। ये और भी बोटिंग वगैरह को भी मतलब किसी ऑपरेशन के लिए लेके जा सकता है, बोर्डिंग ऑपरेशन के लिए, मतलब बोर्डिंग का मतलब है सामान उतारना या चढ़ाना बोट पे, नाव पे, इस सारे ऑपरेशन में काम आ सकता है। इसके और सिग्निफिकेंस क्या है जी, मतलब इम्पोर्टेंस क्या है INS Vajra की? इसकी सिग्निफिकेंस ये है, इसका महत्व ये है कि INS Vajra search and rescue operation के लिए यूज हो सकता है। सर्च रेस्क्यू मतलब छानबीन करना जी, रेस्क्यू बचाव के लिए, मान लो कोई आपदा आ जाए, संकट डिजास्टर आ जाए, सुनामी आ जाए, फ्लड बाढ़ आ जाए, तो ये क्या है, जैसे कोस्टल एरिया है जी, यहाँ से सामान लेके दूसरी जगह पे लेके जा सकता है, या कोई मान लो शिप वगैरह ख़राब हो जाए कहीं पे, उस पर जाके रेस्क्यू सर्च ऑपरेशन के लिए काम करेगा ये। लॉ इन्फोर्समेंट के लिए यूज हो सकता है, या मैरीटाइम पेट्रोलिंग, मैरीटाइम पेट्रोलिंग वही है समुद्र में निगरानी करना, पेट्रोलिंग गश्त करना। ये ship also capable carrying pollution response equipment for oil spill. Oil spill क्या होता है जी? ऑयल स्पिल होता है मतलब स्पिल का मतलब है फैलना, स्प्रेड। मान लो क्रूड ऑयल आ रहा है कहीं से और उससे जहाज से, या फिर फ्यूल, जैसे शिप चलता है जी फ्यूल से, वो क्या लीक हो जाए और समुद्र में क्या है ऑयल फैल जाएगा पूरे पे, पानी पे, तो ये ऑयल का फैलना ही होता है। इसके लिए क्या है, ऑयल अगर ओशंस पे क्या है फैल जाएगा, मान लो स्प्रेड हो जाए, गिर जाए यहाँ पे, तो ओशंस की जो बायोडाइवर्सिटी है जी, यहाँ पे जो भी मतलब जीव वगैरह रहते हैं तो उनको नुकसान हो सकता है, समझ रहे हो। तो इसको क्या है, ऑयल स्पिल को रोकने के लिए रिस्पॉन्स में ये पॉल्यूशन रिस्पॉन्स इक्विपमेंट भी लेके जा सकता है, कैपेबल है ये शिप, जिससे क्या है ऑयल स्पिल को हटाया जा सके समुद्र से।
It will be deployed to conduct surveillance in exclusive economic zone of Indian coastal region. ये एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन में सर्विलेंस करेगा जी, निगरानी करेगा इंडियन कोस्टल रीजन में। अब ये एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन क्या होता है? ये जी होता है, ये डिफाइन किया गया था, एक कन्वेंशन हुई थी United Nation convention on law of the sea 1982 में, 1982 में कन्वेंशन हुई जी कि समुद्र के कानून के ऊपर, ये यूनाइटेड नेशन ने कराई गई थी। इसके अंदर डिफाइन किया गया था कि किसी भी कंट्री का 200 मीटर तक, मतलब 200 नॉटिकल माइल्स तक, 200 नॉटिकल माइल्स तक, एक नॉटिकल माइल में होता है जी 1.8 किलोमीटर। तो अब लगा लो किलोमीटर में निकालना, तो जैसे हमारी कोस्ट लाइन है जी, इससे क्या है 200 नॉटिकल माइल तक, 200, जैसे ये इंडिया है जी, इंडिया का तट है, इस तट से दोनों तरफ या इधर भी 200 नॉटिकल माइल तक, 200 नॉटिकल माइल तक इंडिया का यहाँ पे अधिकार है जी। वो यहाँ पे क्या कर सकता है, सॉवरेन राइट है इंडिया का एक्सप्लोर करने का या यूजिंग मैरीन रिसोर्सेज। यहाँ पे जो भी मान लो समुद्र में रिसोर्सेज संसाधन मिल रहे हैं, कोई मेटल वगैरह मिल रही है, कुछ भी मान लो रिजर्व मिल रहे हैं, ऑयल रिजर्व मिल रहे हैं, पेट्रोलियम कुछ भी, तो वो एक्सप्लोर कर सकता है India to produce energy from water, wind, मतलब वाटर से विंड से एनर्जी प्रोड्यूस करनी हो, बिजली बनानी हो, यहाँ पे सेटअप लगा सकता है 200 नॉटिकल माइल्स तक। तो ये होता है जी 200 नॉटिकल माइल्स तक एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन। इसको मैरीटाइम कॉन्टिनेंटल मार्जिन भी कहते हैं एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन को। तो ये दूसरा नाम भी आपको याद रखना है, एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन का क्या है, मैरीटाइम कॉन्टिनेंटल मार्जिन। अब ये United Nation convention on law of the sea क्या है, अनक्लोज बोलते हैं शॉर्टकट में। देखो जी, ये इंटरनेशनल एग्रीमेंट है जो कब हुआ था, कॉन्फ्रेंस हुई थी जी 1973 एंड 1982 में। तब इसको डिफाइन किया गया था कि किसी भी राष्ट्र के राइट और रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है, कि वाटर में, ओशियन वाटर में क्या राइट रिस्पॉन्सिबिलिटी होंगी regarding environment, establishing guidelines for business management of marine natural resources. मतलब ओशियंस में उसके राइट क्या है, उसके पास, किसी भी कंट्री के पास जो ओशियंस है, समुद्र लगता है, जैसे इंडिया के पास इंडियन ओशियन है, तो कितनी दूरी तक राइट रहेंगे, इसमें सारे डिफाइन किए गए थे। इसमें सारा सॉवरेन राइट, मतलब किसी भी कंट्री का सॉवरेन राइट कितने दूरी तक रहेगा, ये डिस्टेंस सारी इसने डिफाइन की थी। ये 1994 से इफेक्ट में आ गई जी, मतलब लागू हो गई ये ट्रीटी जो हुई थी, कन्वेंशन कॉन्फ्रेंस हुई थी, जो भी ये इंटरनेशनल एग्रीमेंट हुआ था लॉ ऑफ सी के पे, 1994 से लागू हो गया। और इसके लगभग 2016 में 167 कंट्री थे और यूरोपियन यूनियन भी इसका मेंबर है इस कन्वेंशन का। तो चलते हैं नेक्स्ट पेज। नेक्स्ट है RTGS facility. ये क्या है, इसकी फुल फॉर्म है जी real time gross settlement system. अभी रिसेंटली न्यूज़ में क्यों है, क्यों पढ़ रहे हैं हम इसे, देखो एक तो आपके लिए प्रीलिम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है जी ये, अगर आप प्रीलिम देने जा रहे हो तो।
क्योंकि एक बार आपको पता होगा, दो बार बल्कि NPCI है जी, National Payment Corporation of India, ये भी पेमेंट सिस्टम है, डिजिटल पेमेंट में क्या है ये सारी देखभाल ये करता है इंडिया में। तो इसके बारे में इससे रिलेटेड दो बार UPSC क्वेश्चन पूछ चुका है, आगे भी पूछ सकता है। और ये RTGS इस बार आपका इम्पोर्टेंट हो सकता है। ये कई बार न्यूज़ में रहा है पिछले एक साल से। अभी न्यूज़ में इसलिए क्योंकि जी RBI ने प्रपोजल रखा है, ये कहा है कि RTGS को क्या करा जाए, beyond the boundary of India implement किया जाए, मतलब इंडिया से बाहर भी इसको लागू किया जाए RTGS system को। ये RTGS system क्या है, एक पेमेंट सिस्टम है, मतलब जिसके जैसे आप पेटीएम से पेमेंट करते हो ना, या फिर आपके भीम UPI से पेमेंट करते हो, ऐसे ही RTGS क्या है, एक पेमेंट सिस्टम है, डिजिटली पेमेंट, आप पैसे भेजते हो, ट्रांसफ़र करते हो एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में। तो ये RTGS transfer, payment transfer करने का एक मैकेनिज्म है, एक मेथड है, मीडियम है। तो ये किस लिए यूज होता है, ये लार्ज वैल्यू ट्रांजेक्शन के लिए यूज होता है। ये बात करना जनरली 2 लाख से अबव, मतलब मिनिमम ट्रांसफ़र 2 लाख होनी चाहिए या उससे अबव जब आपको ट्रांसफ़र करना है तो RTGS system facility तभी आप यूज कर सकते हो। ये दिसंबर 2020 से पहले क्या है, सिर्फ 7 बजे से लेकर 6 बजे तक ही अलाउ थी, लेकिन दिसंबर 2020 से ये 24 आवर के लिए अलाउ कर दी। अब 24 घंटे कभी भी आप इससे RTGS के जरिए पैसा भेज सकते हो, ट्रांसफ़र कर सकते हो, मनी ट्रांसफ़र कर सकते हो। ये real time transfer of funds है जी to a beneficiary account and is primarily meant a large value transaction. RTGS में लार्ज वैल्यू ही हो सकती है जी, मतलब मिनिमम 2 लाख या उससे ज़्यादा, मैक्सिमम कोई लिमिट नहीं है इसकी। और रियल टाइम ट्रांसफ़र का मतलब है जी, जैसे अभी आपने पेमेंट की तो अभी अकाउंट में चले जाएंगे, तुरंत अकाउंट में चले जाते हैं जिसको भी आपने भेजे हैं। तो इस रियल टाइम का यही मतलब है कि प्रोसेसिंग होगी of instruction at the time they are received, मतलब जब आपने रिसीव की इन्फॉर्मेशन, मतलब रिक्वेस्ट रिसीव की तभी ट्रांसफ़र हो जाएंगे। और gross settlement implies real time gross settlement, इसकी फुल फॉर्म है। ग्रॉस सेटलमेंट का मतलब है कि settlement of fund transfer instruction occurs individually, मतलब कि जो भी फंड ट्रांसफ़र होगा वो इंडिविजुअली अकर होगा। जैसे कि दूसरे सिस्टम है, जैसे NEFT system है, उसमें क्या होता है, इसमें बैचेज में पेमेंट होती है जी। मतलब मान लो बैंक के पास रिक्वेस्ट आई गई कम से कम 1000 लोगों की ट्रांसफ़र करने की, तो ये तब एक बार एक बैच की देखेगा। लेकिन इसमें क्या होता है रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट में, इसमें ग्रॉस सेटलमेंट का मतलब यही है कि इंडिविजुअली जैसे एक पर्सन ने रिक्वेस्ट भेजी, तुरंत उसकी रिक्वेस्ट हो जाएगी और जो पैसा है, मनी है, वो ट्रांसफ़र हो जाएगा। ग्रॉस सेटलमेंट का मतलब यही है कि इंडिविजुअली डायरेक्ट ट्रांसफ़र होगा। और इसमें बैचेज में होते हैं जी, बहुत सारे लोग जब एक रिक्वेस्ट आ जाती है तब बैंक देखता है हाँ आप ट्रांसफ़र करो इन लोगों को एक साथ। तो इसमें इंडिविजुअल लेवल पे person to person.
ये दिसंबर 2019 में एक NEFT है जो नेशनल इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफ़र, इसको भी 24 आवर तक कर दिया गया। मतलब अब 24 आवर कभी भी पेमेंट कर सकते हैं NEFT से भी। ये RBI ने सिस्टम लागू कर दिया 24 आवर के लिए। जुलाई 2019 ने RBI ने स्टॉप कर दिया लेविंग चार्जेज ऑन NEFT और RTGS। पहले क्या है, इनसे पेमेंट ट्रांसफ़र करते थे ना इस सिस्टम से, तो कुछ चार्जेस लगते थे, जैसे कुछ मान लो 1000 रुपये भेजे तो 1 रुपया चार्जेस लगेगा, ऐसे कुछ चार्जेस लगते थे, बैंक को देने पड़ते थे जो आपको। लेकिन ये चार्जेस हटा दिए जी, स्टॉप कर दिए। क्यों? ताकि डिजिटल ट्रांजैक्शन को प्रमोट किया जा सके कंट्री में, कि सारे डिजिटल करें, इससे क्या करप्शन भी कम होगा, ब्लैक मनी का सर्कुलेशन कम होगा। इस वजह से ये फ्री ऑफ कॉस्ट कर दी ट्रांजैक्शन, आप फ्री ऑफ कॉस्ट पैसा भेज सकते हो, कोई चार्जेस नहीं लगेगा पैसा ट्रांसफर करने का। इसके सिग्निफिकेंस क्या होंगे, इसके मतलब इंपॉर्टेंस महत्व क्या होगा, इससे यही है जी, इन फैसिलिटेट करेगा इनोवेशन में in the large value payment ecosystem में। जो क्या है लार्ज वैल्यू हम ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो उसमें क्या इनोवेशन लेके आएगा, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस को प्रमोट करेगा। मतलब जैसे मान लो अगर फ्री ऑफ कॉस्ट और 24 आवर तक फैसिलिटी होगी जी, कभी भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं, तो बिजनेस मैन जो होते हैं उनको तो जी लार्ज ही पेमेंट करते हैं वो, तो ये ईज ऑफ डूइंग बिजनेस को क्या है प्रमोट करेगा। ये हेल्प करेगा जी ग्लोबल इंटीग्रेशन में of Indian financial market, Indian financial market global integration करेगा उसका मार्केट का, क्योंकि जब मान लो पेमेंट सिस्टम सही होगा तो आग इन्वेस्टमेंट भी आएगी यहाँ पे, और फैसिलिटेट करेगा इंडिया के एफर्ट को to develop international financial centre, international financial centre develop करने के लिए इंडिया की हेल्प करेगा। दूसरा, ये पूरा जो इंडिया में ये फैसिलिटी है ना RTGS, पूरे ग्लोबली कंट्रीज में अगर देखें वर्ल्ड में बहुत ही कम कंट्रियों के पास है ये 24 आवर तक जो पेमेंट सिस्टम है। और भी RTGS और NEFT में फ़र्क क्या है ये देख लेते हैं। देखो RTGS होती है जो रियल टाइम ग्रॉस सिस्टम, अभी हमने देखा ये लार्ज ट्रांजैक्शन के लिए होती है, और जो NEFT होती है वो जनरली होती है अप टू 2 लाख तक, जनरली हो रही है, देखना जनरली हो रही है, ये वर्ड याद रखना आपको। ये फंड ट्रांसफ़र जो NEFT के जरिए होता है अप टू 2 लाख तक होता है, लेकिन ऐसी कोई लिमिट नहीं रखी हुई है, ये भी याद रखना आपको, क्योंकि RTGS में लिमिट रखी हुई है। RTGS से आपको पेमेंट ट्रांसफ़र करनी है, मनी ट्रांसफ़र करनी है, तो कम से कम मिनिमम अमाउंट 2 लाख रुपए होना चाहिए, और कोई मैक्सिमम लिमिट नहीं है, नो अपर और मैक्सिमम लिमिट नहीं है, इसकी सीलिंग नहीं है RTGS में, लेकिन मिनिमम लिमिट है। लेकिन उसमें जनरली NEFT में maximum up to generally 2 lakh तक भेजा जाता है, लेकिन अगर कोई 2 लाख से ज़्यादा का भेजेगा वो तो RTGS ही यूज़ कर लेगा ना। लेकिन फिर भी NEFT में कोई अपर लिमिट या कोई मिनिमम लिमिट नहीं है, लेकिन RTGS में मिनिमम लिमिट है कि मिनिमम 2 लाख तक होना है। तो ये जो RTGS है इसमें कोई भी लिमिट इम्पोज नहीं किया RBI ने NEFT के जरिए, लेकिन जनरली 2 लाख तक ही ट्रांजैक्शन होता है NEFT में जनरली, लेकिन कोई लिमिट नहीं है। ये बात आपको याद रखनी है, स्टेटमेंट में इतना पूछा जा सकता है कि NEFT के अंदर कोई लिमिट रखी है क्या RBI ने।
तो उसका जवाब है नो, कोई लिमिट नहीं है। हाँ, RTGS में रखी है जी मिनिमम लिमिट 2 लाख की, मैक्सिमम कोई लिमिट नहीं है उसमें भी। तो बैंक क्या है जी, लेकिन बैंक अगर चाहे तो, कोई भी बैंक चाहे तो लिमिट इम्पोज कर सकता है, लेकिन अभी RBI ने कोई लिमिट नहीं रखी है, समझे। तो ये जी इसमें अब ये मैकेनिज्म पूरा कैसे काम करता है ये देखते हैं जी थोड़ा। NEFT है जी, ये इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफ़र सिस्टम है जो ट्रांजेक्शन करता है बैचेज में। मतलब अभी जो बताया ना, जैसे 1000 लोग या मान लो 10,000 लोगों ने रिक्वेस्ट डाली कि मनी ट्रांसफ़र करनी है हमें अपने अकाउंट से किसी दूसरे अकाउंट में, तो जब इतनी रिक्वेस्ट हो जाएंगी तो लगभग वो बैचेज में देखा कि हाँ चलो बहुत सारे लोगों की रिक्वेस्ट आ रही है, अब इनको ट्रांसफ़र करो। लेकिन real time gross settlement system में ऐसा नहीं होता। ट्रांजैक्शन ये क्या होती है, पर्सन टू पर्सन होती है। मान लो किसी इंडिविजुअल ने ट्रांसफ़र किया पैसा अभी तुरंत, तो तुरंत बैंक देखेगा और ट्रांसफ़र कर देगा, विद इन सेकेंड चला जाएगा आपका पैसा दूसरे अकाउंट में। तो ये लगभग 2 लाख से ज़्यादा जब पेमेंट करोगे तभी RTGS का यूज कर सकते हो। तो यही था इसमें जी। चलते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट है अपना Anti-Corruption Strategies. करप्शन आप जानते हो, भ्रष्टाचार को इंग्लिश में करप्शन बोलते हैं, जानते होंगे। तो करप्शन को कैसे रोका जाए, रिड्यूस किया जाए, तो इसकी स्ट्रेटजी पे बात हुई जी। अभी स्ट्रेटजी का मतलब मेथड, तरीके, कैसे तरीके अपनाए जाएँ ताकि करप्शन को कम किया जाए। ये लोकपाल ने की जी, लोकपाल ने। लोकपाल के बारे में भी जानेंगे जी क्या होता है लोकपाल। लोकपाल ने ऑर्गेनाइज किया जी एक वेबिनार। वेबिनार का मतलब है सेमिनार, ये जो NET पे हो रहा है, इंटरनेट के जरिए, मतलब मीटिंग हो रही है। ये इसमें ये डिस्कस किया गया कि Anti-Corruption Strategy को सिनर्जी कैसे लाई जाए, कैसे रोका जाए। अब ये करप्शन क्या है जी, अगर मान लो डेफिनेशन लिखनी हो आपको मेंस में तो ये लिख सकते हो, corruption can be defined as abuse of entrusted power of for private gain. Corruption क्या है जी, जो भी पावर दी गई है, इंटरेस्टेड का मतलब होता है जी सौंपना, किसी को कुछ सौंपना देना। जो भी मान लो अथॉरिटी है, जैसे पब्लिक ऑफिसर है, गवर्नमेंट ऑफिसर है जी, उसके पास जो भी अथॉरिटी पावर है डिसीजन लेने की, उनको क्या है वो अब्यूज करे, उनका दुरुपयोग करे जी। अब्यूज का मतलब है मिसयूज, दुरुपयोग करे प्राइवेट गेन के लिए, अपने खुद के इंटरेस्ट को फुलफिल करने के लिए यूज करे, तो उसे करप्शन बोलते हैं। ये नेशनल डेवलपमेंट को इम्पेक्ट करता ही है जी, प्रभावित कर सकता है, ये डेवलपमेंट को रोक सकता है। अब लोकपाल और लोकायुक्त क्या होते हैं जी, इसके बारे में देखते हैं, जिन्होंने ये मीटिंग कंडक्ट कराई है लोकपाल ने। लोकपाल और लोकायुक्त एक एक्ट बनाया जी 2013 में, लोकपाल एंड लोकायुक्त एक्ट 2013, 2013 में। इसने लोकपाल यूनियन लेवल पे और लोकायुक्त स्टेट लेवल पे एस्टेब्लिशमेंट किया, इनका मतलब स्थापना कर दी। लोकपाल एक ऑफिसर है जी, ऑफिसर है ये मान लो, जिसे ऑम्बुड्समैन भी बोलते हैं, जो करप्शन के रिगार्डिंग चार्जेज होते हैं उनके छानबीन करते हैं। लोकपाल तो सेंट्रल लेवल पे है जी, पूरे इंडिया पे, और लोकायुक्त हर स्टेट में है जी। स्टेट का पास होता है लोकायुक्त और सेंटर के पास लोकपाल। ये बिल 2013 में पास कर दिया गया।
और इफेक्ट में आ गया जी, मतलब लागू हो गया 2014 से, 16 जनवरी 2014 से। ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है क्योंकि जी एक्ट से बनाई है, कोई भी कानून से बनाते तो वो स्टैट्यूटरी बॉडी होती है, सांविधिक संस्था। अगर कॉन्स्टिट्यूशन से बनाते तो संवैधानिक होती है। हिंदी में देखो कॉन्स्टिट्यूशनल को बोलते हैं संवैधानिक और स्टैट्यूटरी को सांविधिक। तो सांविधिक संस्था स्टैट्यूटरी बॉडी है। ये परफॉर्म क्या करती है जी, ऑम्बुड्समैन की तरह फंक्शन परफॉर्म करती है। ऑम्बुड्समैन का यही है जी जो करप्शन चार्जेस को देखती है, इंक्वायरी करती है किसी पे एलिगेशन लगे करप्शन के। एलिगेशन का मतलब है जी आरोप, किसी पे भ्रष्टाचार के आरोप लगे उनकी इंक्वायरी करती है ये Lokpal against the certain public functionaries and for related matters. जो गवर्नमेंट ऑफिसर होते हैं या गवर्नमेंट कोई भी पोस्ट पे है, कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट पे है, उस पर क्या है ये चार्जेज को छानबीन करती है, इंक्वायरी करती है, जांच करती है। ये टर्म है जो लोकपाल वर्ड जो दिए, लोकपाल और लोकायुक्त किसने दिए, ये कॉइंट किए जी। कॉइंट का मतलब है जो वर्ड किसने दिए, LM Singhvi ने। ये डॉक्टर LM Singhvi ने वर्ड दिए सबसे पहले कि लोकपाल और लोकायुक्त का वर्ड। अब इसमें कंपोजिशन क्या है जी, कौन कौन मेंबर होते हैं लोकपाल में, सेंट्रल लेवल पे लोकपाल जब अपॉइंट किए जाते हैं कौन कौन मेंबर होते हैं। ये देखो लोकपाल एक तो मल्टी मेंबर बॉडी है जी, इसमें सिर्फ एक ही ऑफिसर नहीं होता, इसमें 1 चेयरपर्सन प्लस मैक्सिमम 8 मेंबर हो सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा, याद रखना 4 मेंबर भी हो सकते हैं, 5 भी, लेकिन मैक्सिमम 8 मेंबर होंगे इसमें। एक चेयरपर्सन होगा, एक अध्यक्ष होगा जी, वो लोकपाल का अध्यक्ष होगा, और 8 मैक्सिमम मेंबर हो सकते हैं। अब इनका सिलेक्शन कैसे होगा जी, चेयरपर्सन और मेंबर का एक कमेटी होगी जी, सिलेक्शन कमेटी, उसके बेस पे होगा। कमेटी के मेंबर कौन कौन होंगे, एक तो प्राइम मिनिस्टर खुद, एक होगा जी स्पीकर ऑफ लोकसभा, थर्ड होंगे जी आपका leader of opposition in Lok Sabha, Lok Sabha में जो अपोजिशन के लीडर होते हैं जी, और लोकसभा के अध्यक्ष और प्राइम मिनिस्टर, 3 मेंबर तो ये हो गए। एक चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, मुख्य न्यायाधीश, या चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया मान लो मीटिंग अटेंड नहीं कर सकते, कुछ काम है, तो वो कोई जज नॉमिनेट करेंगे, जज nominated by chief justice of India, तो कोई भी जज नॉमिनेट कर देंगे अपनी जगह पे कि भाई साहब मेरे पास काम है, आप चले जाओ इस मीटिंग में, समझ गए। और एक होगा जी पांचवा जो मेंबर होगा, ये 4 मेंबर हो गए, पांचवा मेंबर होगा एमिनेंट जुरिस्ट। एमिनेंट जुरिस्ट का मतलब है कोई प्रसिद्ध जज, जिसे नॉमिनेट कौन करेगा, प्रेसिडेंट। और प्रेसिडेंट किसकी रिकमेंडेशन पर करेगा, अबव 4, मतलब जो सिफारिश करेंगे ना 4 मेंबर, 4 मेंबर जिनका कहेंगे कि इस ये जज क्या है जी प्रसिद्ध है और इसको नॉमिनेट कर दो, प्रेसिडेंट उसी को नॉमिनेट कर देंगे जी इस मीटिंग में। तो टोटल 5 मेंबर होंगे सिलेक्शन मीटिंग में, ये बताएंगे कि लोकपाल किसको अपॉइंट करना, फिर प्रेसिडेंट उसको अपॉइंट कर देंगे जी लोकपाल और मेंबर को, समझे, ये प्रोसेस होगा। और लोकायुक्त जब अपॉइंट करना है जी वो स्टेट लेवल पे, राज्य पे, उसको गवर्नर अपॉइंट करेंगे। ये करेंगे जी on the recommendation of chief justice of high court and leader of opposition in state legislative assembly. मतलब स्टेट की जो विधानसभा है उसमें जो विपक्ष का नेता होगा, विपक्ष का नेता लीडर ऑफ अपोजिशन, उसके सिफारिश पे, और दूसरा जो मुख्य न्यायाधीश होगा हाई कोर्ट का स्टेट में, chief justice of high court, तो इनकी रिकमेंडेशन पे गवर्नर अपॉइंट करेंगे लोकायुक्त को।
अब इसमें जी जो मैक्सिमम 8 मेंबर हैं, जो 8 इसके सदस्य हैं, उसमें से कम से कम ये क्या है जी, हाफ तो जुडिशियल मेंबर होने चाहिए जी, और मिनिमम कम से कम 50% होने चाहिए जी SC ST OBC minorities या वुमन से, इनसे होने चाहिए कम मिनिमम 50% मेंबर। आप मान लो 8 मेंबर हैं तो 4 मेंबर कम से कम इनसे होने चाहिए जी, इन कैटेगरी से, या फिर आप 5 भी कर सकते हो, 6 भी कर सकते हो, या पूरे 8 भी इनसे कर सकते हो, लेकिन इसमें हाफ मेंबर तो होते हैं जुडिशियल मेंबर जी, समझ गए। और लेकिन मिनिमम 50% ये रखोगे जितने भी रखोगे आप, तो ये आपको याद रखना है। जो चेयरपर्सन होंगे जी वो लोकपाल के, वो क्या है, वो या तो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को अपॉइंट किया जाएगा, former chief justice of India मतलब पहले मुख्य न्यायाधीश रह चुके हों इंडिया के उसको, या फिर फॉर्मर जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट, इन दोनों में से या तो सुप्रीम कोर्ट का जज रह चुका हो या कोई मुख्य न्यायाधीश रह चुका हो इंडिया का, तो उसको अपॉइंट किया जाएगा लोकपाल का चेयरपर्सन, मतलब जो अध्यक्ष होगा जी लोकपाल का, वो इन्हीं को किया जाएगा। या फिर एक और है जी, an eminent person with impeccable integrity and outstanding ability, या कोई प्रसिद्ध पर्सन है जी जो जिस पे कभी कोई चार्जेस नहीं लगे हैं और वो बिल्कुल ऑनेस्ट पर्सन है, आउटस्टैंडिंग एबिलिटी है उसके पास, तो उसको भी अपॉइंट किया जा सकता है चेयरपर्सन अध्यक्ष लोकपाल का। अब इसकी टर्म कितनी होगी जी, टर्म का मतलब है कितने साल का कार्यकाल होगा, कितने साल तक ड्यूटी करेगा अपनी ये लोकपाल का जो चेयरमैन और मेंबर है दोनों 5 साल या 70 ईयर एज तक अपॉइंट किए जाएंगे। या तो 70 ईयर तक, मान लो 66 में अपॉइंट किए गए जी और इनके 70 ईयर हो गए तो 4 साल ही नौकरी करेगा, या फिर 5 साल, मान लो 62 में अपॉइंट किया गया कोई, तो वो 5 साल तक 67 तक ही करेगा। तो अपर एज हो गई जी या तो 5 ईयर या 70 ईयर तक। इसका जुरिस्डिक्शन कहाँ पे, मतलब वो लोकपाल अपनी पावर कहाँ कहाँ पे यूज कर सकता है। देखो जी, प्राइम मिनिस्टर पे भी चार्ज लगे हैं करप्शन के, इसकी प्राइम मिनिस्टर की भी इंक्वायरी कर सकता है लोकपाल, इतनी पावर होगी सोच लो। मिनिस्टर हो, कोई मंत्री हो, या पार्लियामेंट का मेंबर हो जी, एमपी हो, या ग्रुप ABCD के ऑफिसर हो, कोई भी गवर्नमेंट ऑफिसर हो जी, ऑफिशियल ऑफ सेंट्रल गवर्नमेंट, समझ गए। अब ये लेकिन जुरिस्डिक्शन पार्लियामेंट का लोकपाल पे, लोकपाल का जो जुरिस्डिक्शन है प्राइम मिनिस्टर पे तब लागू नहीं होगा, मान लो जब एलिगेशन लगे हों करप्शन के प्रेसिडेंट पे, मतलब भ्रष्टाचार के आरोप लगे हों प्राइम मिनिस्टर पे, जो किससे संबंधित हो, रिलेटिंग टू इंटरनेशनल रिलेशन, मतलब कि कोई इंटरनेशनल रिलेशंस के रिगार्डिंग कोई करप्शन के चार्जेस लगे हों और आरोप, मतलब आरोप लगे हों, एलिगेशन लगे हों प्राइम मिनिस्टर पे, तब नहीं कर सकता इंक्वायरी, क्योंकि इंटरनेशनल रिलेशन की बात है ये। और मान लो कोई सिक्योरिटी से रिलेटेड लगे हों, सुरक्षा से, तब भी नहीं करेगा, पब्लिक ऑर्डर से रिलेटेड हो तब भी नहीं करेगा, और एटॉमिक एनर्जी एंड स्पेस से लगा हो तब भी लोकपाल के दायरे में नहीं आता वो। इन अगर करप्शन के चार्जेस आरोप लगे हों जी इन जो सब्जेक्ट हैं इन पे, तो नहीं करेगा। ये आपको याद रखना है as it is. International relation, security, public order, atomic energy and space, इनसे रिगार्डिंग कुछ भी चार्जेस लगे होंगे प्राइम मिनिस्टर पे तो इंक्वायरी नहीं कर सकेगा लोकपाल। तो ये आपको याद रखना है ये सारे।
अब नेक्स्ट क्या है जी इसमें, नेक्स्ट है जी Lokpal does not have jurisdiction over minister MP in the matter of anything said in parliament और वोट गिवन there. Parliament में जी जो भी मान लो MP या मिनिस्टर ने कुछ भी बोला है या किसी पे वोट किए तो उस पर भी इसका जुरिस्डिक्शन नहीं है जी लोकपाल का, मतलब वहाँ पे भी इसकी पावर नहीं है कि उनको इंक्वायरी कर सकें। पार्लियामेंट में चाहे MP ने मिनिस्टर ने कुछ भी बोला हो या किसी पे भी वोट की हो, तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। चलते हैं जी नेक्स्ट पे, इतना ही था इसके बारे में। National Commission for Allied and Health Care Professionals Bill 2021, ये अभी बिल लोकसभा ने क्लियर कर दिया जी, पास कर दिया, इसलिए न्यूज़ में है। और राज्यसभा इसे ऑलरेडी पास कर चुकी है लास्ट वीक में, पिछले हफ्ते पास कर दिया है। ये बिल क्या करता है, ये रेगुलेट करता है standardise and education practice of allied and health care service. जो अलाइड और हेल्थ केयर सर्विस है, प्रोफेशनल्स हैं जी, उनके रिगार्डिंग ये प्रैक्टिस कैसे करना है, उनकी एजुकेशन क्या होनी चाहिए, उसको रेगुलेट करता है, स्टैंडर्ड तैयार करता है। मतलब इसमें लिखे हुए हैं प्रोविजन, उनका क्या स्टैंडर्ड होना चाहिए, क्या उनके लिए नियम कानून होने चाहिए, इस बिल में लिखा है सारा। अब इसे प्रेसिडेंट की जब असेंट मिल जाएगी, सहमति, तो ये एक्ट बन जाएगा, बिल से कानून बन जाएगा जी, अधिनियम बन जाएगा। अभी विधेयक है, बिल का मतलब हिंदी में विधेयक है। तो इसमें क्या क्या प्रोविजन है जी, इसकी डेफिनेशन क्या दी हुई है। देखो अलाइड हेल्थ प्रोफेशनल की डेफिनेशन दी हुई है इसमें। अलाइड हेल्थ, हेल्थ का मतलब ये स्वास्थ्य के लिए जो डॉक्टर वगैरह काम करते हैं उनको डिफाइन किया गया है इसमें। और अलाइड हेल्थ प्रोफेशनल कौन कौन से होंगे, कोई भी जी एन एसोसिएट हो या टेक्नीशियन हो या टेक्नोलॉजिस्ट ट्रेंड हो जो डायग्नोसिस को सपोर्ट करता हो या ट्रीटमेंट को। डायग्नोसिस का मतलब है जी किसी बीमारी की जांच करना, जैसे पता लगाना, ब्लड टेस्ट वगैरह लेके जांच करते हैं ना, तो उसको सपोर्ट करता हो कोई भी ऐसा एसोसिएट हो, टेक्नीशियन हो, या इलाज करता हो किसी बीमारी का, किसी इलनेस का, किसी बीमारी का इलाज करता हो जी, डिसीज़ का इलाज करता हो, किसी इंजरी का, कोई चोट लग जाए उसका, या इम्पेयरमेंट, कोई मान लो जी हाथ पैर टूट जाए उसका इलाज करता हो, ट्रीटमेंट करता हो, या डायग्नोसिस पता लगाता हो, ऐसे सारे कोई भी टेक्नीशियन है, एसोसिएटेड टेक्नोलॉजिस्ट है, तो इनको बोला जाएगा अलाइड हेल्थ प्रोफेशनल्स, समझ गए। और इन अलाइड हेल्थ प्रोफेशनल के पास डिप्लोमा या डिग्री होना ज़रूरी है। देखो जो ये काम करेंगे किसी डिसीज़ वगैरह का इलाज करने में, डायग्नोसिस करने में, या इंजरी वगैरह या हाथ पैर टूट गए उन्हें जोड़ने में, जो भी ये काम करेंगे उनके पास डिग्री या डिप्लोमा होना चाहिए जी इस बिल के अकॉर्डिंग, समझ गए। नेक्स्ट और क्या है जी प्रोविज़न इसमें एक तो अलाइड हेल्थ केयर प्रोफेशनल की डेफिनेशन दी है, डिफाइन किया है कौन कौन से माने जाएंगे, और हेल्थ केयर प्रोफेशनल कौन कौन से होंगे जी, इनको भी डिफाइन किया है। वो कौन होंगे जी हेल्थ केयर प्रोफेशनल, कोई साइंटिस्ट, थेरेपिस्ट या फिर any other professional who studies, advises, researches, supervises, provide preventive, curative, rehabilitative, थेरेप्यूटिक या प्रोफेशनल प्रमोशनल हेल्थ सर्विसेज। ऐसा कोई भी मान लो जी कोई वैज्ञानिक है या कोई थेरेपी वगैरह करता है या कोई और प्रोफेशनल है जो क्या करता है, अध्ययन करता है, सलाह देता है या खोज करता है, रिसर्च करता है या सुपरवाइज करता है जी, या कोई ऐसी सर्विस प्रिवेंटिव एडवाइस देता है। प्रिवेंटिव का मतलब है जी डिसीज होने से पहले जब जो एडवाइस दी जाती है सावधानियां बरतने के लिए, वो प्रिवेंटिव। क्यूरेटिव का मतलब है बीमारी होने के बाद जो इलाज किया जाता है, दवाई वगैरह दी जाती है, वो क्यूरेटिव। रिहेबिलिटेटिव या फिर कोई थेरेप्यूटिक या हेल्थ सर्विसेज को प्रमोट करता है, इन सब को माना जाएगा हेल्थ केयर प्रोफेशनल। मतलब ये स्वास्थ्य संबंधी प्रोफेशनल है जी, हेल्थ केयर प्रोफेशनल। और इनके पास डिग्री होना ज़रूरी है। जो अलाइड हेल्थ केयर प्रोफेशनल थे जी, अलाइड हेल्थ केयर प्रोफेशनल, इस बिल के अनुसार उनके पास डिग्री डिप्लोमा होना ज़रूरी है, लेकिन इनके पास जो हेल्थ प्रोफेशनल होंगे उनके पास डिग्री होनी चाहिए जी, तभी वो परफॉर्म कर पाएंगे, प्रैक्टिस कर पाएंगे ये सारी चीज़ें। अब हेल्थ और अलाइड और हेल्थ केयर प्रोफेशनल को कैटेगराइज किया गया है जी रिकॉग्नाइज करने के लिए। जैसे वो लाइफ साइंस प्रोफेशनल होंगे या फिर trauma and burn care professional होंगे या कोई surgical anaesthesia related technology professional होंगे या फिजियोथेरेपिस्ट, न्यूट्रिशन साइंस प्रोफेशनलिस्ट। मतलब ये तरह तरह की बीमारियों पे जो डिसीज पे क्या है जी ठीक करने के लिए काम करते हैं, वो अलग अलग कैटेगरी में डिफाइन किया गया है। ये चीज़ आपको भले ही याद भी ना हो तो कोई ज़रूरी नहीं है। ये बिल क्या है जी, ये चीज़ याद होनी चाहिए। जो बिल अभी पास गया है allied and health care professional का, ये क्या है, एक नेशनल कमीशन सेटअप करेगा जी। किसके लिए? National commission for allied and health care professional के लिए एक आयोग सेटअप करेगा। मतलब एक आयोग होगा जिसमें कुछ मेंबर होंगे। ये पॉलिसीज और स्टैंडर्ड बनाएगा जी for regulating education and practice. मतलब हेल्थ के रिगार्डिंग, स्वास्थ्य के रिगार्डिंग आपकी जो एजुकेशन है उसके क्या नियम कानून होने चाहिए, क्या स्टैंडर्ड होनी चाहिए और पॉलिसी होनी चाहिए क्या, और आप प्रैक्टिस कैसे करोगे। मतलब जब आप किसी को दवाई वगैरह दोगे, डिसीज ठीक करोगे, ट्रीटमेंट करोगे, इलाज करोगे, तो उसके लिए क्या रूल्स वगैरह होने चाहिए और कैसी पॉलिसी होनी चाहिए, सारा ये नेशनल कमीशन ही करेगा जी। National commission for allied and health care professional. ये ऑनलाइन सेंट्रल रजिस्टर क्रिएट करेगा जी और मेंटेन करेगा, जिसमें सारे प्रोफेशनल रजिस्टर्ड होंगे जी। मान लो जो भी आपने रजिस्टर कराया कि मुझे हाँ जी इलाज करना और मेरे पास डिग्री है, डिप्लोमा है, जितने भी रजिस्टर होंगे उनका एक सेंट्रल रजिस्टर होगा जो ऑनलाइन होगा, ऑनलाइन उनकी सारी डिटेल होगी। तो इसे मेंटेन कौन करेगा, कौन बनाएगा इस रजिस्टर को? ये national commission for allied and health care professional ये कमीशन बनाएगा, जो क्या जी प्रोवाइड करेगा uniform entrance and exit examination. मतलब जैसे मान लो आपने डिग्री डिप्लोमा ली, उसके बाद क्या एक आपको टेस्ट देना पड़ता है, और एंट्रेंस करोगे जब मान लो आपको डिग्री करने के लिए आपको एडमिशन लेना है तो उसके लिए भी टेस्ट देना पड़ता है ना। तो इन दोनों के लिए क्या है जी, एंट्रेंस करने के लिए आपको डिग्री करनी है और डिग्री आपने कंप्लीट कर ली है, अब प्रैक्टिस करना चाहते हो, मान लो आप इलाज करना चाहते हो, डॉक्टर बनना चाहते हो, डॉक्टर हो गए जी आप ये सारे, तो अब आप क्या है जी इलाज ट्रीटमेंट करना चाहते हो तो उसके लिए भी आपको एक टेस्ट देना पड़ेगा। और एंट्रेंस के लिए भी जब आप एडमिशन लोगे किसी कॉलेज वगैरह में तो उसका सारा यूनिफॉर्म एक रूल बनाएगा जी ये नेशनल कमीशन। ये कमीशन होगा जी, इसमें प्रोफेशनल काउंसिल एक कंस्टिट्यूट करेगा। जो नेशनल कमीशन होगा जी allied and health care professional का, ये एक प्रोफेशनल काउंसिल बनाएगा for every recognised category of allied and health care professional. देखो अभी कैटेगरी हमने पढ़ी थी ना, डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरी होंगी इनमें, उन सब के लिए क्या है ये एक काउंसिल बनाएगा हर एक के लिए, professional council. With in 6 month जब ये बिल पास हो गया जी और जब इफेक्ट में आया, लागू हो गया, उसके 6 महीने के अंदर अंदर स्टेट गवर्नमेंट भी अपने स्टेट में state allied and health care council बनाएंगी। जैसे नेशनल लेवल पे तो ये नेशनल कमीशन हो गया जी, और स्टेट लेवल पे सारी स्टेट 6 महीने के अंदर अंदर state allied and health care council बनाएंगी, ताकि ये प्रैक्टिस वगैरह के लिए स्टेट में रूल्स रेगुलेशन स्टैंडर्ड तैयार किए जा सकें। तो आज के टॉपिक सिर्फ 5 ही थे जी, इतने ही थे इंपॉर्टेंट, बाकी के कल करेंगे हम, कुछ छूट भी गया तो। अब क्वेश्चन करेंगे हम, क्वेश्चन करते हैं स्टार्ट। फर्स्ट क्वेश्चन है जी जो हमने कल किया था जी अपने करंट अफेयर में, आपको बताना है 6th schedule of Indian constitution किससे डील करता है। जो 12 शेड्यूल है ना हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, उसका जो छठा नंबर का शेड्यूल है 6th schedule, वो बताना है किससे रिलेटेड है। ए है आपका administration of tribal areas in Assam, Meghalaya, Tripura and Mizoram. जो ट्राइबल एरिया है जी उनमें प्रशासन जो होता है, एडमिनिस्ट्रेशन होता है असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, क्या उनसे रिलेटेड है क्या 6th schedule? या फिर administration of tribal areas in part of India, या फिर जितने भी ट्राइबल एरियाज हैं इंडिया में उनके एडमिनिस्ट्रेशन के रिगार्डिंग इसमें प्रोविजन है क्या 6th schedule में? या फिर emoluments of chief justice of India, chief justice of India को जो भी इमोलूमेंट्स मिलती हैं जी उनसे रिगार्डिंग है क्या? या फिर पंचायती राज इंस्टीट्यूशन से रिलेटेड है, बताओ जी किससे है? जी हाँ, बिल्कुल सही सोचा आपने, हमने बहुत बार पढ़ा है ये। ए करेक्ट आंसर हो जाएगा जी। ये असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम से रिलेटेड ट्राइबल एरियाज से रिलेटेड है, जिसमें शेड्यूल एरियाज डिफाइन किए गए हैं जी 6th schedule में। चलते हैं जी नेक्स्ट पे, consider the following, A answer हो जाएगा उसका। कंसीडर the following statement, को स्टेटमेंट दी हुई है जी इंडिया के रिगार्डिंग, जो पेट्रोल डीजल वगैरह एक्सपोर्ट इंपोर्ट करता है जी उसके रिगार्डिंग। तो आपको बताना है करेक्ट स्टेटमेंट कौन सी है जी, करेक्ट बताना है। फर्स्ट बोल रही है at present Saudi Arabia is the largest supplier of crude oil to India. India petroleum बाहर से मंगाता है ना जी, कच्चा तेल क्रूड ऑयल, तो सबसे ज़्यादा क्या सऊदी अरेबिया से मंगाता है क्या? लार्जेस्ट सप्लायर है क्या सऊदी अरेबिया? हम सबसे ज़्यादा सऊदी अरेबिया से खरीदते हैं क्या क्रूड ऑयल इंडिया?
आपको करेक्ट है ये बताना है कि OPEC plus is an alliance of crude producers who have been undertaking correction in supply in the oil market. OPEC और ओपेक प्लस के बारे में हमने कई बार ही पढ़ा है जी Current affairs में, 2 से 3 बार। ये ऑयल प्रोड्यूसिंग एक्सपोर्टिंग कंट्रीज है जी, जिनमें प्लस लगाया मतलब कुछ और कंट्रीज इसमें हो गई जो ऑयल प्रोड्यूस करती हैं और एक्सपोर्ट करती हैं। तो ये एक अलायंस है फॉर क्रूड प्रोड्यूसर की, जो क्या करती हैं, सप्लाई ऑयल मार्केट में कितनी सप्लाई होनी चाहिए उसमें करेक्शन करने के लिए ये नियम वगैरह मतलब डिसीजन लेती हैं क्या। नेक्स्ट है OPEC membership is open to any country that is substantial exporter of oil and which shares the ideals of organisation. OPEC का जी कोई भी मेंबर बन सकता है कंट्री जो क्या है एक्सपोर्ट करती हो ऑयल और जो इस ऑर्गेनाइजेशन के जो भी डीलिंग है जी उसको मानती हो। तो आपको बताना जी करेक्ट स्टेटमेंट कौन सी है। आपके ऑप्शन है 1 2 1 3 2 3 या ऑल ऑफ the above. देखो जी इसके फर्स्ट स्टेटमेंट है वो बिल्कुल गलत है, क्योंकि पहले सऊदी अरबिया लार्जेस्ट सप्लायर था इंडिया का क्रूड ऑयल देने के लिए। कच्चा तेल सबसे ज़्यादा हम कहाँ से मंगाते थे? ये क्रूड ऑयल से पेट्रोल डीजल वगैरह बनते हैं जी, मिट्टी का तेल बनता है, केरोसिन, मोम भी बनता है जी, वैक्स, तो इतनी सारी चीज़ और प्लास्टिक वगैरह भी निकलता है। ये सारी बहुत सारी चीज़ें निकलती हैं जी क्रूड ऑयल से। तो कच्चा माल लेते हैं हम, रिफाइन करते हैं अपने यहाँ पे, रिफाइनरी जो कंपनी है वो हमारे इंडिया में लगी हुई है, उनको रिफाइन करते हैं जी हम, जिससे क्रूड ऑयल से पेट्रोल डीजल निकालते हैं। तो पहले सबसे ज़्यादा सऊदी अरबिया से इंपोर्ट करता था इंडिया, लेकिन अब ये सेकंड नंबर पर आ गया, लार्जेस्ट हो गया जी यूएसए। यूएसए लार्जेस्ट सप्लायर है क्रूड ऑयल का हमारे इंडिया का, मतलब सबसे ज़्यादा हम यूएसए से खरीदते हैं, उसके बाद सऊदी अरबिया से। तो पहला जहाँ जहाँ पे काट दो जी आपका आंसर आ जाएगा। आगे आपका आंसर कौन सा, सी आ गया जी, पहला काट दो, सी आंसर 2 and 3। चलते हैं जी नेक्स्ट पे। नेक्स्ट है हमारा एप्लीकेशन बेस्ड। देखो ऐसे क्वेश्चन आने के बहुत चांसेज हैं और UPSC बार बार पिछले 3-4 सालों से साइंस एंड टेक के जो एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन होते हैं, मतलब जिनका यूज होता है, ऐसे ही क्वेश्चन पूछ रहा है। अगर आपने देखे होंगे तो ज़रूर पता होगा। आपको बताना artificial intelligence is beneficial in which of the following areas. जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है जी ये कहाँ कहाँ पे यूज हो सकती है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस होती है जी, जैसे मान लो जी अभी मशीन को हमने डायरेक्शन दे दी और वो उसके पास थिंकिंग कैपेबिलिटी भी हो, मान लो कोई एडवर्स सिचुएशन आ जाए, मशीन खुद ही रुक जाए, खुद ही चलने लगे, ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस होता है जी। मतलब मशीन खुद ही अपने दिमाग से काम करे, उसमें एक बार डायरेक्शन दे दी, खुद ही काम कर रही है जी। अगर मान लो यहाँ पे कोई किसी का हाथ आए, खुद ही रुक जाए, फिर हटा ले, फिर चल जाए, तो ऐसी जो कैपेबिलिटी होती है ना, जैसे माइंड, जैसे ह्यूमन माइंड सोचता है, ह्यूमन माइंड की दिमाग की, आदमी के दिमाग की, इंसान के दिमाग की थिंकिंग कैपेबिलिटी होती है, ऐसी अगर मशीन में भी सोचने की कैपेबिलिटी हो जाए तो उसे बोलते हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मशीन अपने हिसाब से काम कर रही है जी।
ये सारा समझ गए। जैसे मान लो जी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का एग्जांपल ले सकते हो, ऑटोमेटिक कार, जैसे क्या कार ऑटोमेटिक चलती है, ड्राइवरलेस कार जिनमें ड्राइवर ही नहीं होगा, वो क्या करेगी, अगर सिग्नल आएगा तो रुक जाएगी। मान लो कोई आगे से गाड़ी आ रही है, एक्सीडेंट होने वाला, तो खुद ही रुक जाएगी, ब्रेक लग जाएंगी, तो खुद ही सब कुछ काम कर लेगी, ड्राइवरलेस कार चलेंगी। ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड होंगी। तो इनका मतलब कहाँ कहाँ पे यूज हो सकता है, इसका प्रयोग कहाँ कहाँ पे हो सकता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का, ये आपको बताना है। फर्स्ट है जी पर्सनलाइज्ड ऑनलाइन शॉपिंग, क्या ऑनलाइन शॉपिंग में हो सकता है क्या? क्रेडिट कार्ड फ्रॉड प्रिवेंशन, जो क्रेडिट कार्ड से फ्रॉड होते हैं जी, धोखे होते हैं जी, उन पे बचाने के लिए क्या हो सकता है? जीपीएस मैपिंग टेक्नोलॉजी के लिए हो सकता है क्या? Identify nutrient deficiencies in the soil, soil में जो जी पोषक तत्व की कमी होती है, डेफिशिएंसी का मतलब है कमी होती है पोषक तत्वों की, उन्हें पता लगाने के लिए हो सकता है क्या? सेल्फ ड्राइविंग व्हीकल्स के लिए होता है क्या? ये तो अभी मैंने बता ही दिया, सेल्फ ड्राइविंग मतलब ड्राइवरलेस कार के लिए हो सकता है कि, ये तो आपको पता ही है। अब आपको ऑप्शन में दिया हुआ जी 1 2 3 4 5 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 4 5, बताओ जी कौन सा करेक्ट है? देखो जी सारे ही सारे करेक्ट हैं इसमें, क्योंकि सब में यूज हो सकता है इसका, और इसका आंसर हो जाएगा जी सी। चलते हैं नेक्स्ट पे। Consider the following statement regarding UN Security Council. UN Security Council आपको पता है जी, यूनाइटेड नेशन बना था 1945 में, उसके 6 ऑर्गन है, 6 अंग हैं जी, जिनमें से एक यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल भी है। और इसकी बहुत सारी स्पेशलाइज एजेंसी है, जैसे WHO हो गई जी, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, या यूनेस्को हो गई जी। तो ये सारी, जैसे फायो हो गई जी, फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, ये स्पेशलाइज एजेंसी है और इसके 6 ऑर्गन है, कई बार डिस्कस कर चुके हैं। तो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल बहुत बार रिसेंटली न्यूज़ में रही है। इसके रिगार्डिंग आपको स्टेटमेंट दी हुई है, करेक्ट बताना है कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। फर्स्ट बोल रही है it is the only UN body with the authority to issue binding resolution to member states. जो यूनाइटेड नेशन की जितनी भी बॉडी है जी, संस्था है, उनमें ये केवल इकलौती है जो बाइंडिंग रेजोल्यूशन पास कर सकती है, मतलब बाध्यकारी रेजोल्यूशन, मतलब ऐसे नियम बनाए इसने और सारी कंट्रीज़ को कहा कि मानने वो मानने ही होते हैं। तो क्या एक इकलौती यूएन की बॉडी है जो बाइंडिंग रेजोल्यूशन पास कर सकती है। सेकंड बोल रहा है the presidency of council is held by each of the member in turn for 1 month following the English alphabet order to the member states names. जो इसकी प्रेसिडेंसी होता है ना जी, यूनाइटेड नेशन काउंसिल का, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का जो प्रेसिडेंट होता है, इसके आपको पता है कि 5 परमानेंट मेंबर है जी, 5 परमानेंट और 10 नॉन परमानेंट मेंबर होते हैं जी। ये नॉन परमानेंट मेंबर होते हैं जी, 2 साल के लिए इलेक्ट होते हैं। अभी इंडिया इसका मेंबर इलेक्ट हुआ था जी, 2021 से 2023 तक रहेगा, 2 साल तक। तो 8वीं बार इंडिया इसका मेंबर बना जी, 8वीं बार, ये याद रखना आपको, 2021 में 8वीं बार बना है।
और इसके 5 जो परमानेंट मेंबर है वो कौन है जी? एक तो जी यूएसए हो गया, एक जी यूके हो गया, एक फ्रांस हो गया, एक रसिया और चाइना। ये इसके 5 परमानेंट मेंबर हैं जी। अब ये दूसरी स्टेटमेंट कह रही है जो 5 परमानेंट मेंबर हैं इसके अध्यक्ष होते हैं, चेयरमैन होते हैं, प्रेसिडेंट हो गए हैं, मतलब बारी बारी से बनते हैं अल्फ़ाबेटिकली, जिसका अल्फ़ाबेटिकली पहले आया, जैसे चाइना पहले अल्फ़ाबेटिकली ABCD में C पहले आता ना, फिर चाइना, फिर F आता है जी तो फ्रांस बनेगा, फिर उसके बाद रसिया बनेगा R आता है तो, फिर US और UK आता है जी तो UK पहले बनेगा, फिर मतलब यूनाइटेड किंगडम, फिर US बाद में आता है तो फिर ये बनेगा, फिर दोबारा शुरू हो जाएगा जी, फिर चाइना बनेगा। तो ऐसे बारी बारी से बनते रहते हैं क्या, ये दूसरी स्टेटमेंट बोल रही है। थर्ड बोल रही है it was establish in 1945 and headquarter in New York. ये 1945 में स्थापना हुई थी इसकी यूएनएससी की, और इसका जो हेडक्वार्टर है, मुख्यालय कहाँ पे? न्यूयॉर्क में। न्यूयॉर्क कहाँ पे? यूएसए में, अमेरिका में जी न्यूयॉर्क। तो आपको बताना जी कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है, 1 करेक्ट ओनली या 2 3 ऑल ऑफ the या 1 2। देखो जी ऑल ऑफ the of correct है, सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसका हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में, और इसके प्रेसिडेंट्स ऐसे ही बनते हैं जी अल्फ़ाबेटिकली, 1 1 मंथ के लिए, एक महीने के लिए ये रहेगा चाइना, फिर अगले महीने के लिए फ्रांस रहेगा, ऐसे अल्फ़ाबेटिकली बनते रहते हैं। और पहली स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही है जी, ये केवल इकलौती ओनली यूएन बॉडी है जो बाइंडिंग रिजोल्यूशन पास करती है। चलते जी नेक्स्ट पे। नेक्स्ट है हमारा consider the following statement regarding Mekong river. Mekong river के रिगार्डिंग कुछ स्टेटमेंट दी हुई है, आपको करेक्ट बताना है। फर्स्ट स्टेटमेंट बोल रही है Mekong river rises in Tibet plateau and flows into South China Sea. ये तिब्बत से निकल के साउथ चाइना सी में गिर जाती है क्या Mekong river. Capital of Laos and Cambodia situated on the bank of Mekong river. जो लाओस कंट्री है जी और कंबोडिया भी कंट्री है, इनकी जो कैपिटल है, राजधानी है इन नेशन की, जो देश है इनकी जो राजधानी है, कैपिटल है, मेकोंग रिवर के किनारे पे लोकेटेड है क्या, सिचुएटेड है क्या? 1 करेक्ट है, 2 या दोनों गलत। सी करेक्ट आंसर है जी, दोनों सही है। चलते हैं नेक्स्ट पे जी। Consider the following statement regarding imported inflation. Imported जो आयातित महंगाई होती है जी, इंपोर्टेड इन्फ्लेशन, उसके रिगार्डिंग कुछ स्टेटमेंट दी हुई है, करेक्ट बताना है आपको। फर्स्ट बोल रही है when the general price level rises in country because of the rise in prices of imported commodities inflation is termed as imported. मान लो जी आपका जैसे मान लो जनरल प्राइस मतलब जनरल प्राइस इंक्रीज हो जाए किसी भी मतलब कमोडिटी का जो इंपोर्ट की है, दूसरी कंट्री से आयात की है हमने, और उसका प्राइस इंक्रीज हो जाए, बढ़ जाए, जो हमने कमोडिटी बाहर देश से आयात की है, इंपोर्ट की है, उसका प्राइस बढ़ जाए तो उसे बोलते हैं इन्फ्लेशन, इंपोर्टेड इन्फ्लेशन हो गई। तो ये एक करेक्ट है क्या? सेकंड बोल रही है weakening of the domestic currency may lead to imported inflation in the country. मान लो जी हमारी देश की करेंसी मुद्रा जैसे रुपया है वो कमज़ोर हो जाएगी, डॉलर के मुकाबले कमज़ोर हो जाए, तो क्या इन्फ्लेशन हो सकती है क्या? इंपोर्टेड इन्फ्लेशन लीड कर सकता है क्या ये? बताओ जी कौन सा करेक्ट है।
1 2 दोनों या दोनों गलत? दोनों सही है जी, सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। इंपोर्टेड इन्फ्लेशन उसी को बोलते हैं, किसी कंट्री से हमने कोई कमोडिटी, कोई माल, वस्तु, गुड्स इंपोर्ट की और उसका प्राइस बढ़ गया तो इंपोर्टेड इन्फ्लेशन बोला जाएगा। और दूसरा भी बिल्कुल सही है जी, करेंसी अगर वीक हो जाएगी तो और इंपोर्टेड इन्फ्लेशन लीड कर सकता है जी। नेक्स्ट पे चलते हैं जी। नेक्स्ट है हमारा which of the following are likely to result in current account surplus of balance of payment. Balance of payment में जी करंट अकाउंट सरप्लस कब होगा ये बताना आपको। Steep fall in global crude oil prices, मान लो जी जो हम ग्लोबली क्रूड ऑयल कच्चा तेल मंगाते हैं उसका प्राइस मान लो गिर जाए, कम हो जाए, तो क्या हमारा जो करंट अकाउंट सरप्लस हो सकता है क्या? Increase in the remittance received from the abroad, अगर विदेशों से मान लो जो पैसा आता है, रेमिटेंस का मतलब है जी मान लो कुछ रिलेटिव्स रिश्तेदार बाहर रहते हैं इंडिया के लोगों के, वो जो पैसा भेजते हैं उसे बोलते हैं रेमिटेंस, भेजी गई रकम। अगर ये इंक्रीज हो जाए रेमिटेंस जो बाहर विदेशों से आ रहा है तो क्या करंट अकाउंट सरप्लस हो सकता है क्या? एक्सटर्नल कॉमर्शियल बोरिंग, इससे हो सकता है क्या? आपके ऑप्शन है जी 3 1 2 2 3 या 1 2 3। देखो जी थर्ड स्टेटमेंट बिल्कुल गलत है क्योंकि ये कैपिटल अकाउंट का पार्ट है। आपने इकोनॉमी में पढ़ा होगा, एक होता है तो करंट अकाउंट। करंट अकाउंट का मतलब ये है जी जो हम गुड्स एंड सर्विसेज इंपोर्ट करने हैं ना डे टू डे, वो होता है जी करंट अकाउंट में आता है। और कैपिटल अकाउंट में वो होता है जी मान लो जो लॉन्ग टर्म के लिए होता है, जैसे कोई मशीन वगैरह खरीद लिया, एक्सटर्नल कॉमर्शियल बोरोइंग है जी, ये कैपिटल अकाउंट में आते हैं जी। तो इसका आंसर ए बी 1 और 2 हो जाएगा, यानी कि बी हो जाएगा, 1 2 करेक्ट है। चलते हैं नेक्स्ट पे जी। नेक्स्ट है जी which of the following best describe anti dumping duty. Anti dumping duty तो हमने बहुत बार डिस्कस किया जी अपने करंट अफेयर में, और स्पेशल लेक्चर भी बनाया हुआ है एंटी डंपिंग ड्यूटी पे और काउंटर वेलिंग ड्यूटी पे। आपने नहीं देखा है तो Current with GS लिखा ना जहाँ पे, वहाँ पे क्लिक करोगे तो प्लेलिस्ट आ जाएगी, वहाँ पे इकोनॉमी की प्लेलिस्ट होगी, उसमें जाके देख सकते हो। 3 से 4 मिनट का लेक्चर है जी। एंटी डंपिंग ड्यूटी के रिगार्डिंग स्टेटमेंट दी है, आपको करेक्ट बताना है। A protectionist tariff imposed on foreign import that are price below fair market value. ये जी एक ऐसे टैक्स होता है जो फॉरेन गुड पे लगाया जाता है अगर वो अपनी मार्केट से नीचे प्राइस पे दूसरी कंट्री में बेच रहा है किसी गुड को। सेकंड बोल रहे हैं an import tax imposed on certain goods in order to prevent privacy. Privacy को बचाने के लिए किसी निश्चित माल पे लगाया जाता है इम्पोर्ट टैक्स, उसको बोलते हैं क्या, एंटी डंपिंग ड्यूटी। या फिर tax imposed on import of the goods pertaining to core industrial sector. Core industrial sector है जी हमारे 8 सेक्टर, अगर उनके रिगार्डिंग कोई गुड्स इंपोर्ट हो रही है उस पर टैक्स इम्पोज होता है, उसको बोलते हैं क्या, एंटी डंपिंग ड्यूटी। या फिर नन ऑफ the above, कोई सा भी नहीं है इनमें से। देखो जी ए करेक्ट आंसर है, हमने कई बार पढ़ा है और एक्सप्लेनेशन अच्छे से देखिए, आप लेक्चर में देखिए उसमें जाके। चलते हैं नेक्स्ट पे। Consider the following statement regarding current account convertibility. Current account convertibility क्या होती है, इसके रिगार्डिंग स्टेटमेंट दी हुई है जी, आपको बताना है करेक्ट स्टेटमेंट कौन सी है। फर्स्ट बोल रही है current account convertibility means freedom to convert domestic currency into foreign currency and vice versa for trade in goods and invisible. मान लो जी हमें माल कोई वस्तु मंगानी है, समझ गए, तो वो क्या है, इनविजिबल का मतलब हो जाता है जी ट्रांसफ़र ऑफ पेमेंट, कोई ट्रांसफ़र पेमेंट होती है ना वो इनविजिबल में आ जाता है, या सर्विस बोल सकते हो आप, ट्रांसफ़र पेमेंट नहीं जी सर्विस, सर्विस क्योंकि सर्विस जो देते हैं जैसे बैंकिंग सर्विस हो गई या कोई हॉस्टल वगैरह की सर्विस हो गई, हॉस्टल या फिर मतलब आप मान लो रेस्टोरेंट वगैरह खुल रहा है किसी दूसरी कंट्री में, ये सर्विस देना, ये सारे इनविजिबल में मान सकते हो जो सर्विस वगैरह। तो ये गुड्स और इनविजिबल में ट्रेड होती है। तो करंट अकाउंट कन्वर्टिबिलिटी का मतलब यही है कि फ्रीली डोमेस्टिक करेंसी को फॉरेन करेंसी में कन्वर्ट करा सके। मान लो कितनी भी गुड्स वगैरह हमें बाहर से खरीदनी है, मान लो लैपटॉप खरीदनी है जी हमें बाहर कंट्री से, तो कितनी भी लैपटॉप हम खरीद सकते हैं। ये क्या फुल छूट है क्या करंट अकाउंट कन्वर्टेबिलिटी में? Under this current account convertibility for rupee an exporter can sell the foreign currency he obtained from exporting a commodity at the market determined exchange rate in India. इसके अंदर क्या जी एक्सचेंज करा सकते हैं फॉरेन करेंसी को करंट अकाउंट कन्वर्टेबिलिटी के अंदर। मान लो कोई गुड्स वगैरह खरीदी है जी, तो उसके रिगार्डिंग क्या एक्सचेंज करा सकते हैं क्या किसी मार्केट प्राइस पे डिफाइंड हो जो। थर्ड बोल रही है there is a partial current account convertibility in India so as to limit import in to the country. ये हमारे इंडिया में फुली क्या है, लागू नहीं है। Partial current account convertibility India में लागू होती है, फुली नहीं है। तो आपको बताना जी करेक्ट कौन सा है, 1 2 1 3 2 3 या 3 ओनली, मतलब ऑल ऑफ the above. देखो जी थर्ड स्टेटमेंट बिल्कुल गलत है, क्योंकि पार्शियल नहीं बल्कि fully current account convertibility applicable है हमारे इंडिया में। मतलब हम चाहें तो कितना भी इंपोर्ट एक्सपोर्ट कर सकते हैं गुड्स सर्विसेज, कितना भी खरीद सकते हैं, तो इसकी लिमिट थोड़ी नहीं है, कितना भी खरीदो आप जितना आपका पैसा है। लेकिन कैपिटल जो अकाउंट कन्वर्टेबिलिटी है वो है पार्शियल, मतलब उसमें लिमिट लगाई हुई है। जैसे एफडीआई आनी है जी, एफडीआई उसमें लिमिट लगाई हुई है कितनी एफडीआई आ सकती है इंडिया में, तो उसकी लिमिट है जी, लेकिन इसकी नहीं है, समझ रहे हो करंट अकाउंट की। तो आंसर हमारा 3 काट दो जी, जहाँ पे आंसर हो जाएगा हमारा 1 2 ओनली, तो आंसर ए हो जाएगा हमारा। चलते हैं नेक्स्ट पे जी। नेक्स्ट है हमारा मतलब agreement on trade related investment measures TRIMS is related to, ये बताना है। जो ट्रिम्स है जी ये WTO के अंदर एक रूल्स है जी, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, तो ये बताना किससे रिलेटेड है, करंट अकाउंट कन्वर्टेबिलिटी से रिलेटेड है क्या, domestic regulation a country applies to foreign investor, मतलब जो मान लो विदेश से कोई निवेशक निवेश करना चाहता है उसके रिगार्डिंग कोई रेगुलेशन रूल्स वगैरह होती हैं हमारी कंट्री की या किसी भी कंट्री की, उससे रिलेटेड होता है कि ट्रिम्स में उसके रिगार्डिंग कोई रूल्स रेगुलेशन है क्या, या फिर मोस्ट फेवर्ड नेशन प्रिंसिपल से है क्या, ये भी WTO का एक प्रिंसिपल है, या duty free international market access to developing countries, developing countries को ड्यूटी फ्री जो इंटरनेशनल मार्केट एक्सेस होती है, ड्यूटी फ्री का मतलब उनके डेवलपिंग कंट्रीज अगर कोई एक्सपोर्ट करें तो उनके माल पे टैक्स ना लगे, क्या उससे रिलेटेड है क्या? देखो जी इसका करेक्ट आंसर है बी।
इससे रिलेटेड WTO से रिलेटेड हर 2 साल में 1 साल में UPSC question पूछता ही है। पिछली बार भी पूछा जी, सर्विस से रिलेटेड WTO में जो क्या है कंडीशन है एक, उससे रिलेटेड पूछा। तो ये आपको याद रखना है WTO के रिगार्डिंग जो भी आपको कहीं से कुछ भी जानकारी मिले वो पढ़ना ही पढ़ना है आपको। तो अब ट्रिम्स किससे रिलेटेड है, इसका आंसर है जी बी, डोमेस्टिक रेगुलेशन होती है कंट्री की, वो जो फॉरेन इन्वेस्टर पे अप्लाई होती है उससे रिलेटेड है। तो आज का लेक्चर इसी के साथ हमारा एंड हो जाता है। अब कल मिलेंगे जी। अच्छा लगे तो आपको कुछ नहीं करना है आपको।